हेलो आप्रोन वैलकम टो अपना कैंपस मैं हूँ पुस्पिंद रियाद हूँ तर इगनु ने जनुरी 30 के ससन का एडमिशन स्टार्ट कर दिया है इसका एडमिशन फॉर्म एडमिशन के दौरा रिलीज कर दिया गया है तो आज के इस वीडियो में मैं आपके ही बताऊंगा क यहाँ पर एडमिशन लेने के लिए आपको इनका एडमिशन फॉर्म किस तरह से फिल करना है जब आप इसका फॉर्म फिल कर रहे हो उसमें किन-किन बातों का ध्यान रखना है यहाँ पर डिटेल कैसे अंटर करना है डॉक्मेंट कैसे अपलोड करना है पेमेंट कैसे करना ह इस तरह की सारी बाते मैं आपको step by step practically करके दिखाऊंगा तो उसके लिए आप प्रीज वीडियो को end तक देखना सारी बाते आपको समझ में आ जाएंगी यहाँ पर वीडियो को शुरू करने से पहले एक बात मैं आपको और बताना चाहूंगा कि अगर आप इस साल इगनू में एडमिसन लेने जा रहे हैं या आप already इगनू के student हैं तो हमने आपके लिए सिर्फ जो भी बच्चे इगनू के student हैं उनके लिए एक टेलिग्राम पे अलग से channel बनाय हुआ है जहां पे हम इगनू से लेटर जो भी information होगी जो भी update रहेगी आपके assignments के बारे में प्रिफिसर के question paper के बारे में इन सब चीजों के बारे में information updates वहां पे हम आपको provide करते रहेंगे तो प्लीज आप लोग उसको join कर लेना और साथ में हमारी YouTube channel को भी subscribe कर लेना इससे आपको काफी help मिलेगी तो जो भी इगनू के student है प्लीज आप लोग Telegram का channel join कर लेना और साथ में चैनल को भी subscribe कर लेना चलिए अब वीडियो को शुरू करते हैं इगनू में admission लेने के लिए सबसे बले आपको इनका application form fill करना होगा और form कैसे fill करना है तो इसके लिए सबसे बले आपको आना होगा इगनू की official website पे इस website का link आपको इसी वीडियो के नीचे description box में मिल जाएगा जब आप link पे click करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरह का page open होगा जो आपको अभी screen पे दिख रहा है अब यहाँ प्याने बाद देखिए उपर आपको लिखावा दिखेगा click here for new registration सबसे पहले आप इस पे click करेंगे इतना करने के बाद आपके सामने इस तरह से एक नए page आएगा यहाँ पे page को नीचे करेंगे और यहाँ पे जो भी detail आपसे पूछी गई है इसे आपको ठीक से fill करना होगा सबसे पहले आपको पूछा गया username कि यहाँ पे आपको अपना एक username create कर लेना है username आप जो भी create करेंगे वो small letter में होना चाहिए उसके बाद नीचे आपसे पूछा गया है applicants full name यहाँ पे आपको अपना पूरा नाम लिखना है जो भी आपके documents में लिखे हैं 10th की mark sheet 12 की mark sheet में वही आपको आपको नाम लिखना है फिर नीचे आपको डालना है अपनी email id दो बार और email id आप वही डालना जो active हो उसके बाद नीचे यहाँ पे आपको अपने password create करना है password minimum 6 character का होना चाहिए जिसमें कि आप small letter डालेंगे capital letter होगा कोई numeric value होगी सब कुछ मिला कि आपको अच्छा सा password create करना है password को आप दो बार enter करेंगे फिर नीचे आप दो बार mobile number को enter करेंगे अपना mobile number वही डालना जो active हो फिर नीचे यहाँ पे आपको एक capture दिख रहा होगा इस capture को आप यहाँ नीचे डालेंगे और सब कुछ ठीक से फिल करने के बाद नीचे यहाँ पर last में लिखा है register इस पर आप click करेंगे इतना करने के बाद आप वापस इसी page पर आ जाएंगे यहाँ पर पेज को नीचे करेंगे और नीचे यहाँ पर बोला गया है login करने के लिए तो सबसे पहले आप डालेंगे अपना username जो आपने भी create किया था नीचे password डालेंगे जो आपने create किया था उसके बाद फिल नीचे यहाँ पर अपना capture डालेंगे और उसके बाद यहाँ पर नीचे last में लिखार login इस पर आप click करके login हो जाएंगे यहाँ पर login हो चुका है login करने बाद आप page को नीचे करेंगे यहाँ पर important बाती लिखें आप इसको पढ़ लेना बाकी कुछ मैं आपको बता भी देता हूँ तो form को fill करने के लिए documents कहके लगेगा तो आपका photograph लगेगा signature लगेगा class 10 की mark sheet लगेगी class 12 की mark sheet लगेगी अगर आप लोग master's class apply कर रहे हैं तो graduation की mark sheet भी लगेगी इसके बाद फिर आपका category certificate SC, ST, O, B, C जिस भी category से आप आते हैं तो आपको उसका certificate भी आप अप लोड करना होगा तो इस तरह से आप लोग जिस भी form के लिए apply कर हैं course के लिए उसके हिसाब से आपको अपना सारे certificate यहाँ पे upload करने होंगे form को fill करने के लिए ठीक है बाकी चीज़े में आपको भी आगे और बताऊंगा यहाँ पे आप इसको पढ़ लोगे पेड़ मत आप पेज को नीचे करोगे यहाँ पर लिखा है I have read the important information यहाँ पर बॉक्स पर टिक करोगे और नीचे लिखा है submit इस पर प्लिक करोगे इतना करनेक बाद अब यहाँ पे application form open हो चुका है और यहाँ पे जो भी डिटेल आपसे पूछी गई है उसे आपको ठीक से fill करना होगा सबसे बहले यहाँ पे बारी आती है personal detail की और इसमें पूछा गया है आपका full name applicant का full name यहाँ पे already यह आ रहा है और यहाँ ध्यान रखना कि जो भी detail आप डालोगे इसे ठीक से fill करना जो भी आपके documents में लिखा गया है वही detail यहाँ पे fill करना तो फिर पूछा गया है आपका mother name यहाँ पर मदरत का name लिखेंगे गार्जें रिलेशन आप गार्जें में यहाँ पर किसका नाम लिखना चाहते हैं father का mother का husband का आप बताएंगे उसको select कर लेंगे और नीचे उनका पूरा नाम यहाँ पर लिख देंगे फिर आपके date of birth यहाँ पर select कर लेंगे फिर category आप कि इरिया से belong करते हैं territory क्या है rural है urban है tribal है आप उसको select करेंगे आप minority से आते हैं या नहीं या no आप बता देंगे आपका religion क्या है वो यहाँ पर select करेंगे marital status क्या है आप married है unmarried है आप उसको है पर select कर लेंगे social status आपका क्या है अगर कुछ है तो आप उसको बता देंगे नहीं है तो आप not applicable पर click करेंगे इसके बाद नीचे अगर आपको बस कोई other alternative email id है mobile number है तो आप उसको fill कर सकते हैं फिर आप नीचे आएंगे यहाँ पर regular employee जो भी आप हैं आप यहाँ पर उसको select करेंगे फिर अगर आपको कोई scholarship मिली हुई है तो आप उसकी detail यहाँ पर डाल सकते हैं आपकी family की income होगरा क्या है वो भी बता सकते हैं क्या आप below poverty line से आते हैं yes or no आप बता सकते हैं अगर आप इसको select करेंगे तो आपको इसका category का नए page आएगा अब यहाँ पर आपने जो भी detail अभी तक फिल करी है वह आपको दिखाई जाएगी आपको इसको check करना है कि सब कुछ ठीक है नहीं अगर यहाँ पर कोई गलती होती है तो आप इसको अभी भी ठीक कर सकते हैं तो यहाँ पर पैज को नीचे करेंगे अगर यह कोर्स का जो फर्म फिल करने का तरीका हो सेम रहने वाला है तो यहाँ पर मैं एक्जामपल के लिए master पर क्लिक कर देता हूं अगर आप किसी और के लिए पर अप्लाई कर रहे हैं तो भी आप वीडियो को पूरा देखना क्योंकि फर्म को फिल करने का जो तरीका होता है सभी लिश्ट आ जाएगे यहाँ पे कोन कोन से कोर्स हैं तो जो भी कोर्स यहाँ पर आप को करना हो आप इस कोर्स को यहाँ पे असलेक कर सकते influenced तो यहाँ पर आप कुछ भी randomly मैं select कर ले रहा हूँ आप लोग अपनी साब से जो आपको करना हो उसको select कर लेना फिर आपका reason code for admission के आप किस reason को यहाँ पर select करना चाहते हैं तो जो भी आपका यहाँ पर पढ़ता हो आप उसको यहाँ पर select कर सकते हैं और उसके बाद पूछा गया है कि program study center code कोन सा है तो जो आप reason select करेंगे उसमें से फिर आपके सारे बहुत सारे यहाँ पर code आजाएंगे इसमें से जो college आपके घर के पास पढ़ता हो इसको आप यहाँ पर select कर सकते हैं फिर आप नेचे आएंगे तो medium में पर पूछा क्या है तो आपका course जिस medium में होगा अगर एक ही medium में तो एक ही नाम आएगा अगर दो medium है तो आपको दोनों में से जिसमें आपको करना हो English or Hindi उसको आप यहाँ पर select करेंगे तो यहाँ पर मैं randomly आपको सिर्फ दिखाने के लिए फिल कर रहा हूँ हूँ बाकि आप लोग ठीक से इसको फिल कर लेना फिर पूछा गया कि क्या आप एगनू के already student हैं क्या आपको और course भी कर रहे हैं अगर कर रहे हैं तो yes वरना आप यहाँ पर no पर click करके submit कर देंगे अब यहाँ पर फिर से आपने जो detail फिल करी आपको दिखाई जाएगी आपको चेक करना है सब कुछ ठीक है नहीं अगर यहाँ पर कोई गलती आपको लगती तो आप edit पर click करके इसको ठीक कर लेना आपने कौन को से सब्जेक्ट पढ़े हुए हैं तो आप ने जो भी पढ़ा हो उसको आप यहाँ पर select कर लेना Hindi, Commerce, English, Arts अगर आपने ज़्यादा पढ़े हुए हैं example मालो में Arts कर देता हूं फिर मैंने English पढ़ा फिल करेंगे आपके कितने person marks यहाँ पर आए हुए हैं तो उसको भी आप लोग यहाँ पर फिल कर देंगे इसके बाद यहाँ पर आपको बोर्ड करना है कि आपने किस बोर्ड से पढ़ाई करी हुई है तो यहाँ पर बहुत सारे नाम है अगर इसमें कोई आपका है तो पर देना अगर नहीं है छोड़ देना और सब कुछ ठीक लगता है नेक्स पर क्लिक करके अगले स्टेप पर आ जाना अब यहाँ पर कोर्स के बारे में आपसे दो चीज़े पूछी जाएंगे कि आप जिस कोर्स के लिए प्लाई कर रहे हैं आप उसके लिए बुक लेना च तो आपको 15% का अब डिसकाउंट मिल जाएगा तो यहाँ पे 2 ने से आपको कुछ भी चूजक कर लो पहले चूज़े करेंगे तो आपको बुक नहीं आगी घर पर 15% का डिसकाउंट मिलेगा आप दूसरा आप्शन चूज़ेंगे तो आपके घर पर बुक आएगी और डि करना चाहते हैं इसको चूज करना होगा कि इसमें से कौन सा पढ़ना चाहते हैं तो यहां पर सब्सक्राइब आज जाना अब फिर से यहां पर दिखाए गया कि आप चीज़े दिखाई गई हैं आप इसको देख लेना कुछ मिलेंज करना एडिट कर देना वर्णा ने गएज़ने इसस्टेप पर आजाना अब यहां पर आ घ्रस जैप यहां पर एड्रस लिक्ना आपको एड्रस लाइन वन लाइन टू सिटी क्या है आपकी एयरा का PIN कोपी साफ कौन सा लगता है यह सब पाद आप यहां पर बार रही आते हैं अपनी फोटो और सिग्नेचर अप्लोड कर देना जिसका साइज 10 के बीसे 100 कभी बीच में होना चाहिए फिर क्लाश 10 की मार्चीट क्लाश 12 की मार्चीट अगर आप मास्टर क्लाइग कर रहे हैं तो ग्रेजिशन की मार्चीट फिर आप अगर कोई चीज आपके पास है जैसे कि अगर आप केटेगरी से बिलॉंग करते हैं तो आप केटेगरी वाला डाल देना बीपेल से अगर आते हैं लगा देना इसके लावा आप अपना जो एकात आधार वगर अभी एक में आप अपलोड कर देना और इस तरह से आप यहां अगर ठीक नहीं होगा ठीक है तो अगर कुछ भी गलती हो तो प्लीज उसको एक बार चेक कर लेना अच्छे से अगर सब कुछ ठीक है तो फिर आप अगले पर आ जाएंगे आठ्वे नंबर पे वहां पर आपको पेमेंट करनी होगी पेमेंट आपके जो कोर्स की फीस है उ करेंगे उसके बाद आपका जो है उसको यहां पर कर देंगे अगर उनको कोई प्रॉब्लम रहती है कुछ डाउट रहता है आपको डॉक्मेंट सब्सक्राइगा और साथ में अगर कुछ नहीं भी आता है तो बीच-बीच में चेक करते रहना इसी वेपसाइट पर आके आप जो यूजर नेम है पासवर्ड है उसको डाल के लॉगिन करके वहाँ पर चेक कर लेना अगर कंफर्म हुआ होगा आडमिशन आपका तो वहाँ पर लिखा हुआ आ जाएगा कि आपका आडमिशन कंफर्म हो चुका है तो इस तरह से सब कुछ आप लोग यहाँ पर देख पा